Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं Action Words with Hindi meaning. तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला वर्ड है जागना। जागना को English में अवेक बोलते हैं। जागना, अवेक। नेक्स्ट वर्ड है पूछना। पूछने को आस्क बोलते हैं। पूछना, आस्क। नहाना। नहाने को English में बाथ बोलते हैं। नहाना, बाथ। नेक्स्ट वर्ड है पीटना। पीटने को English में बीट कहते हैं। पीटना, बीट। झुकना या फिर झुकाना, कुछ इस तरीके से आप पिक्चर में देख रहे हैं वैसे उसे English में कहते हैं बेंड। झुकना या झुकाना उसे English में बेंड कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है फूंक मारना। फूंक मारने को English में ब्लो कहते हैं। फूंक मारना, ब्लो। तोड़ना। तोड़ने को English में ब्रेक कहते हैं। तोड़ना, ब्रेक। किसी चीज को तोड़ना उसे ब्रेक कहते हैं। जलना। जलने को English में बर्न कहते हैं। जलना, बर्न। खरीदना। खरीदने को English में बाय कहते हैं। खरीदना, बाय। पकड़ना। पकड़ने को English में कैच कहते हैं। पकड़ना, कैच। चबाना। चबाने को English में च्यू कहते हैं। च्यू, चबाना। ताली बजाना। ताली बजाना को English में क्लैप बोलते हैं। ताली बजाना, क्लैप। साफ करना। साफ करने को क्लीन बोलते हैं। साफ करना, क्लीन। क्लीन का मतलब है साफ करना। चढ़ना। चढ़ने को क्लाइंब बोलते हैं। चढ़ना, क्लाइंब। इकट्ठा करना। किसी वस्तु को या चीज को इकट्ठा करना उसे बोलते हैं कलेक्ट। इकट्ठा करना, कलेक्ट। नेक्स्ट वर्ड है कंघी करना या फिर बाल बनाना, इसे English में कॉम बोलते हैं। कंघी करना, कॉम। नेक्स्ट वर्ड है आना। आने को English में कम बोलते हैं। आना, कम। और जाने को गो बोलते हैं। जाना, गो। पकाना। खाना पकाना इसे English में कुक बोलते हैं। पकाना, कुक। घुटनों के बल चलना या फिर रेंगना इसे English में क्रॉल बोलते हैं। क्रॉल। रेंगना, क्रॉल। पार करना, किसी सड़क को पार करना इसे English में क्रॉस बोलते हैं। पार करना, क्रॉस। रोना। रोने को English में क्राई बोलते हैं। रोना, क्राई। काटना। काटने को English में कट बोलते हैं। काटना, कट। नाचना। नाचने को डांस बोलते हैं। नाचना, डांस। सजाना। सजाने को English में डेकोरेट बोलते हैं। सजाना, डेकोरेट। खोदना। खोदने को English में डिग बोलते हैं। खोदना, डिग।
खींचना या फिर घसीटना, इसे English में ड्रैग बोलते हैं। खींचना, घसीटना, ड्रैग। सपना देखना, सपना देखने को English में ड्रीम बोलते हैं। सपना देखना, ड्रीम। पीना, पीने को English में ड्रिंक बोलते हैं। पीना, ड्रिंक। गाड़ी चलाना, गाड़ी चलाने को English में ड्राइव बोलते हैं। गाड़ी चलाना, ड्राइव। डूबना, डूबने को English में ड्रॉन बोलते हैं। डूबना, ड्रॉन। सुखाना, सुखाने को English में ड्राई बोलते हैं। सुखाना, ड्राई। खाना, खाने को English में ईट बोलते हैं। खाना, ईट। प्रवेश करना, प्रवेश करने को English में एंटर बोलते हैं। प्रवेश करना, एंटर। और एग्जिट मतलब बाहर निकलना, एग्जिट बाहर निकलना। गिरना, गिरने को English में फॉल बोलते हैं। गिरना, फॉल। खिलाना, खिलाने को English में फ़ीड बोलते हैं। खिलाना, फ़ीड। लड़ना, लड़ने को English में फाइट बोलते हैं। लड़ना, झगड़ना, इसे फाइट बोलते हैं। लड़ना, फाइट। उड़ना, उड़ने को English में फ्लाई बोलते हैं। उड़ना, फ्लाई। देना, देने को English में गिव बोलते हैं। देना, गिव। और टेक मतलब लेना, टेक लेना। मदद करना, मदद करने को English में हेल्प बोलते हैं। मदद करना, हेल्प। छिपना, इसे English में हाइड बोलते हैं। छिपना, हाइड। गले लगाना या फिर गले मिलना, इसे English में हग बोलते हैं। गले लगाना, हग। मंजन करना, इसे English में ब्रश बोलते हैं। मंजन करना, ब्रश। इस्त्री करना, इस्त्री करने को English में आयरन बोलते हैं। इस्त्री करना, आयरन। नेक्स्ट वर्ड है कूदना। कूदने को English में जंप बोलते हैं। कूदना, जंप। लात मारना, इसे English में किक बोलते हैं। लात मारना, किक। घुटनों के बल बैठना, इसे English में नील बोलते हैं। घुटनों के बल बैठना, नील। नेक्स्ट वर्ड है खटखटाना। खटखटाने को English में नॉक बोलते हैं। खटखटाना, नॉक। हंसना, हंसने को English में लाफ बोलते हैं। हंसना, लाफ। चाटना, चाटने को English में लिक बोलते हैं। चाटना, लिक। ऊपर उठाना, कुछ इस तरीके से ऊपर उठाना, लिफ्ट। ऊपर उठाने को English में लिफ्ट बोलते हैं। सुनना, गाना वगैरह सुनना, उसे English में लिसन बोलते हैं। सुनना, लिसन। सुनना, सुनने को English में हियर बोलते हैं। सुनना, हियर. लिसन को भी सुनना बोलते हैं। लिसन और हियर, इसमें डिफरेंस क्या है? लिसन मतलब कोई बात ध्यान से सुनना, हियर मतलब कोई बात आप ध्यान से नहीं सुन रहे होते हैं, आवाज बस आपके कानों पर पड़ती है, उसे आप कहते हैं हियर. नेक्स्ट वर्ड है देखना। देखने को English में कहते हैं लुक। देखना, लुक।
पोछा लगाना। पोछा लगाने को English में मॉप बोलते हैं। पोछा लगाना मॉप। खोलने को English में ओपन बोलते हैं। खोलना ओपन। और बंद को क्लोज बोलते हैं। बंद क्लोज। नेक्स्ट वर्ड है खेलना। खेलने को English में प्ले बोलते हैं। खेलना प्ले। खींचना। खींचने को English में पुल बोलते हैं। खींचना पुल। धकेलना। धकेलना को पुश बोलते हैं। धकेलना पुश। मुक्का मारना। मुक्का मारने को English में पंच बोलते हैं। मुक्का मारना पंच। पढ़ना। पढ़ने को English में रीड बोलते हैं। पढ़ना रीड। बचाना। बचाने को English में रेस्क्यू बोलते हैं। बचाना रेस्क्यू। डांटना। डांटना को English में स्कोल्ड बोलते हैं। डांटना स्कोल्ड। दौड़ना। दौड़ने को English में रन बोलते हैं। दौड़ना रन। देखना। देखने को English में सी बोलते हैं। देखना सी। पहले हमने देखा लुक। लुक का मतलब भी देखना होता है। सी का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हम कुछ बिना ध्यान दिए देखते हैं, वह इतना इम्पोर्टेंट नहीं होता। और लुक का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब एक आध चीज या पर्सन को जानबूझकर हम देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है देखना। देखना मतलब वॉच। अब ये वॉच है, इसका भी मतलब देखना है। वॉच का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हमें कुछ पर्टिकुलर टाइम के लिए देखना होता है। जैसे कि हम मूवी देखते हैं, कुछ देर के लिए देखते हैं, वो उसे वॉच बोलते हैं। नेक्स्ट है बेचना। बेचने को English में सेल बोलते हैं। बेचना सेल। हिलाना। हिलाने को English में शेक बोलते हैं। हिलाना शेक। गाना गाना। गाना गाने को English में सिंग बोलते हैं। गाना गाना सिंग। डूबना। किसी चीज का डूबना इसे सिंक इस्तेमाल करते हैं और कि, किसी पर्सन के डूबने को ड्रॉन का यूज होता है। नेक्स्ट वर्ड है बैठना। बैठने को English में सिट बोलते हैं। बैठना सिट। नेक्स्ट वर्ड है थप्पड़ मारना। थप्पड़ मारने को English में स्लैप बोलते हैं। थप्पड़ मारना स्लैप। सोना। सोने को English में स्लीप बोलते हैं। सोना स्लीप। फिसलना। फिसलने को English में स्लिप बोलते हैं। फिसलना स्लिप। मुस्कुराना। मुस्कुराने को English में स्माइल बोलते हैं। मुस्कुराना स्माइल। सूंघना। सूंघने को English में स्निप बोलते हैं। सूंघना स्निप। खर्राटे लेना। खर्राटे लेना को English में स्नोर बोलते हैं। खर्राटे लेना स्नोर। थूकना। थूकने को English में स्पीड बोलते हैं। थूकना स्पीड।
उकड़ू बैठना, कुछ इस तरीके से उसे स्क्वाट बोलते हैं। उकड़ू बैठना, स्क्वाट। खड़े होना, खड़े होने की English है स्टैंड। खड़े होना, स्टैंड। अध्ययन करना या फिर पढ़ाई करना, इसे English में बोलते हैं स्टडी। अध्ययन करना या फिर पढ़ाई करना, इसे स्टडी बोलते हैं। चूसना को English में सक बोलते हैं। चूसना, सक। झाड़ू लगाना, झाड़ू लगाने को English में स्वीप बोलते हैं। झाड़ू लगाना, स्वीप। तैरना, तैरना को English में स्विम बोलते हैं। तैरना, स्विम। झूलना झूलाना, स्विंग। बातचीत करना या फिर बात करना, इसे English में टॉक बोलते हैं। बातचीत करना, टॉक। चखना, चखना को English में टेस्ट बोलते हैं। चखना, टेस्ट। पढ़ाना या फिर सिखाना, इसे English में टीच बोलते हैं। पढ़ाना, सिखाना, टीच। सोचना, सोचने को English में थिंक बोलते हैं। सोचना, थिंक। फेंकना, फेंकने को English में थ्रो बोलते हैं। फेंकना, थ्रो। किसी चीज को छूना, छूने को English में टच बोलते हैं। छूना, टच। सफाई करना, वैक्यूम क्लीनर से सफाई करना, उसे English में वैक्यूम बोलते हैं। वैक्यूम मतलब सफाई करना। इंतजार करना, इंतजार करने को English में वेट बोलते हैं। इंतजार करना, वेट। चलना या फिर टहलना, इसे English में वॉक बोलते हैं। चलना या फिर टहलना, इसे English में वॉक बोलते हैं। धोने को English में वॉश बोलते हैं। धोना, वॉश। पानी डालना, पानी डालने को English में वाटर बोलते हैं। पानी डालना, वाटर। सीटी बजाने को English में विसल बोलते हैं। सीटी बजाना, विसल। आंख मारना, आंख मारने को English में विंक बोलते हैं। आंख मारना, विंक। पोंछना, पोंछने को English में वाइप बोलते हैं। पोंछना, वाइप। लिखना, लिखने की English है राइट। लिखना, राइट। आज का हमारा लास्ट वर्ड है जम्बाई देना। थकने पर हम देते हैं ना, वो जम्बाई देने को English में बोलते हैं यॉन। जम्बाई देना, यॉन। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thanks for watching.